नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मैं आपका दोस्त दिनीश निमबावत जैसा कि राजस्तान का भूगोल बदल चुका है और राजस्तान के भूगोल के साथ बहुत कोछ इस्तित्याम बदल गई है हमें फिर से नए सीरे से पढ़ना पड़ेगा राजस्तान जीके को राजस्तान की लोकेशन चेंज हो चुकी है जो भी आटन कल्ची से समदित हो हिस्ट्री से हो और खेट जोग्राफी तो इस्पेशली पूरी चेंज होई गई है तो बात करते हैं जैसा कि दस संभाग और दस पचास जिल्ले बने हैं संभागों की इतियास की बात करेंगे जिलों की इतियास की बात करेंगे छोटे से वीडियो के मादियम से आप से निए दिन रहेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा सबसे पहले बात करते हैं यह देखिएगा मेप के मादियम से देखेंगे यह नए वाला मेप है इसके मादियम से देखते हैं कि जो दस संभाग है उनकी स्थिति क्या है उसमें जिल्ले कौन कौन से सबसे पहली बात अकसांसी और देसांतर राजसान का भई हैं, ठीक है ना, 23 डिगरी 3 मिनट उत्री अकसांस से, 30 डिगरी 12 मिनट उत्री अकसांस हो गया, गुंचितर डिगरी 30 मिनट पूरी देसांतर से, 38 डिगरी 17 मिनट पूरी देसांतर हो गया, ठीक है, उसके बात बात करत सब्सक्राइब χुण हो सिकर में भी चार हैं सिकर में भी चार जिल्ले हैं सिकर जुन जुनुन निम का था न चुरू ठीक है फिर फिर इदर देखें जेपूर को जेपूर की बात करें जेपूर में साथ जिल्ले आएंगे कैसे जेपूर एक तो जेपूर शेर होगे एक जेपूर घ्राइमनगा हो गया उसके बाद दूदू कोटपूतली बहरोड दोसा यह न होगे शाथ कहा जेपूर में फिर इदर बरतपूर संभा की बात करें, बरतपूर में 6 हैं, कितने 6 हैं, बरतपूर, दोलपूर, करोली, डी, कंगापूर सिटी, स्वायमादेपूर, ठीक है, और दूदू, इस मेपके according, दूदू आपके हो जाता सबसे चोटा जिला, के यह सबसे चोटा जिला, सबसे बड प्लेट भी आएगी, तो उससे पता चलेगा, खेर अब तक के हिसाब से दू-दू लग रहा है, ठीक है, सबसे बड़ा जिला जसलमेर होगा, चाय कैसा भी होगा, उसके बाद बात करें हैं, आपन जोदपूर की दो, जोदपूर में भी 6 हैं, ठीक है, जोदपूर में 6 हैं जोदपूर, सेर और जोदपूर, ग्रामिन, फलोदी, जसलमेर, बाड़मेर, बालोतरा, ठीक है, यह आपके जोदपूर में आने वाले हैं, उसके बाद पाली संबाग, पाली संबाग में 4 जिल्ले हैं, पाली संबाग में 4 जिल्ले हैं कौन-कौन से, देखें, पाली, जाल करें बासवड़ा बासवड़ा में तीन हैं बासवड़ा में तीन जिल्ले आते हैं बासवड़ा डूंगर कुरोर परताब गड़ ठीक है यह हो गया और फिर इदर देखें कोटा में कोटा में आपके चार जिल्ले आएंगे कोटा में चार जिल्ले कोटा बूंदी बारा जहला ठीक है अजमेर की बात कर रहे हैं अजमेर में तोंक, नागुर सापमी लुश्री का क्या रहता आप तक इत्यास बात करते हैं देखेगा रास्तान संभाग की इत्यास देखें अपन तो जब 1.9.1956 को रास्तान का गटन विए पोनट गटन जब हुआ तो उससे में उससे में पांच संभाग थे ठीक है पांच संभाग थे लेकिन महुलाल शुकार् तो अप्रेल 1962 में इस संभागी वैश्ता को क्या कर दिया था? खत्म कर दिया था, समाप्त कर दिया था लेकिन उसके बाद अजमेर संभाग बना 26.1987 को हरदेव जोसि द्वारा अजमेर संभाग बनाने के साथ ही इसे पूने सुरू कर दिया गया था 26.1987 को बरतो संभाग 4.25 उसके बाद आप बात करें अब एक साथ तीन संभाग बने सिकर, पाली और बासवड़ा सिकर, पाली और बासवड़ा, कौन सा बाड़ा? बासवड़ा अब इन तीनों संभागों के जो गोशना हुई है, वो 17.3.23 को हुई गोशना चार अगस्ट 2023 को इसकी अधिसोशना जारी हुई और ये साथ अगस्ट 2023 से लागू होने वाला ठीक है साथ अगस्ट 2023 से लागू होगा और सीम असो गहलोद दुआ रहा और इसकी समीती कौन से बनाएगी ते किसकी अनुसंसा थी तो पूरो आयस ओफिसर राम लुभया समीती के सिपारेस पर इस उनकी अनुसंसा पर इन तीन संभागों और उनीस ने जिलों को बनाया गया अब बात करते हैं आगे की तरफ देखते हैं आगे की तरफ जब चलते हैं अपन तो अब जिलों की हिस्ट्री की बात भी करते हैं जिलों की बारे में बात कर लेते हैं जिलों की बात करने तो जिल्ले कितने पचास जिल्ले होगे अब ठीक है पचास जिल्ले होगे जब 91 नुवबर उनिस सो चपन को राजसान जब बना ओफिसियली जब गटन हुआ पुंड़ गटन हुआ तब उस समय 26 जिल्ले थे कितने थे 26 डिस्ट्रिक्ट थे कितने थे 26 जिल्ले थे उसकी बात बात करें देखो 26 जिल्ला उसको कौन सा था अजमेर बना था फिर 27 बना था दोलपूर 15 अपरेल 1982 को 28 बनाता 12 10 अपरेल 1991 को और 29 जिल्ला बनाता 29 बनाता 30 रासमन बनाता यानि बात करें 12 दोसा और रासमन तीन जिल्ले एक साथ बनेते 10 अपरेल 1991 को 10 अपरेल 1991 को तीन जिल्ले बनेते 12 दोसा और रासमन तीक है फिर बात करें 31 बनाता अनुमान गड़ कौन सा गड़ है हनुमान गड़ 12 जुले 1994 को 31 जिल्ला बना अनुमान गड़ 12 जुले 1994 को बना 32 बनता है आपके करोली 12 जुले 1994 को हनुमान गड़ 32 जुले 1997 को करोली बनता है फिर बात करें 33 की कि कि 33 की 33 की बात करें तो 33 परताब गड़ बना 26 जनवरी 2008 को बना था 26 जनवरी 2008 को उसके बाद अब नया अपडेट 19 जिल्ले एक साथ नए बने ठीक है 19 जिल्ले जब एक साथ नए बने तो बात करते हैं आप देखिएगा इस क्रम में अब 33 तो थे अब 34 वा कौन सा होगा 35 वा कौन सा होगा इसकी जो बात है वो हमें पता चलेगी कब जब तो ऑफिशली साथ अगसे लागू हो जाएगा आपको बुकलिट भी मिल जाएगी रास्तान के ऑफिशल से ऑफिशल गवर्मेंट जब इसको लागू करेगी अपलाई करेगी तो इसके स्टेटिस्वल डिपार्मेंट डी आई प्यार पर भी उपलब्द हो जाएगी औस व जावर डी केगडी डीडवना कोचम सिटी दूदू कुटबूतली बहरोड जेरतर दिजला तीचार्या गंगा पुशिटी नीम का थाना फलो दी ठीक है इसके बाद बात करें सांचोर सनुमरो साहपुरा पुल मिला के राजस्तान अब हो चुका है पचास जिलों का दस भाग का संबा कितने होगे संबा गोगे दस जिल्ले कितने होगे जिल्ले कितने होगे जिल्ले होगे पचास ले अब भी ये स upright रूखने वाला नहीं है जैसा कि राम लुभय समयतिकी जो है उसके कारेकाल को और आगे बढ़ाद जिया गया छे महा के के लिए नए जिलो की अनिशन साफिस्ट हो सकती है लग भग आठ से दस जिल्ले नए और बनाए जा सकते हैं तो फिलाल के लिए रास्तान का भूगुल हमने आप से साजा किया आई तिंक आपको समझ में भी आया होगा इतियास के बात की इसके जिलों के इतियास और संभा के इतियास की बात भी हमने करी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ऐसे प्यार बनाए रखें हाँ थोड़ा सा सपोर्ट जरूर कीजेगा नमस्कार